योगी जी हर्याणा के मुखे मंत्री बन सकते हैं कांगरे सरकार में कैसे लगए चेक और जेक वाली आप कोई प्रव्ब्र नहीं है लाइट पाने बिजनी सब कुस हैं मोदी जी ने दस साल काम नहीं करते तो मोदी जी पास साल के लिए और को आते आपकी क्या उमीद हैं बाजपा से मुझे सो परसेंट से एक परसेंट और उपर खिसका दीजिए मुझे इतनी उमीद हैं और जो किसान वाई हो किसान वाई सुन रहा हो तो मैं कह देता हूं जो किसान है किसान सचा किसान अपना देवता माना जाता है किसान सची देश वक्ती जानता है किसी के भेकाबे में आने वाला किसान नहीं है किसान वो है हुआ है चेक और जेक वाले लायक रह जाए नालाग लग जाएं जूटे विपक्स का प्रोपगेंड़ा है रोजगार अच्छी तरके से मिल रहे हैं और बेना परची और खर्ची की रोजगार मिल रहे हैं कौन चाहते हैं पाइब सेनी जी के कारकाल में ही तीसरी बार बातपर सरकार बना रही है वो ही रहेंगे मुख्य मंत्री हम तो में चाहते हैं योगी महारागा तो 5 साल के लिए मोधी जी चाहिए अब कम को और योगी जी यहां पर कोई ऐसा क्या अच्छा कर रहे हैं और उससे अच्छा हम को योगी जी वापस इधर आ जाए यूपी में तो उन्होंने बहुत काम किया है शाद इस बारी योगी जी हर्याणा के मुख्यमंत्री बन सकते हैं इन्हों ने बहुत दमाल मचाया है मैं यह करूंगा कि इस बार भी जी को मुख्यमंत्री बनाया जाए आपके लिए इस बारी इलेक्शन में क्या मुद्दा है बेरोजगार लोगों को रोजगार देना और गरीब की मदद करना जैसे कि उनके लाइक बच्चे हैं वो अपनी नौकरी पर पहुंच करके आगे काम्यावी हासिल करें जन जन के इपकार आपके आपके सब्सक्राइब भाजपने क्या किया है माउलाम के लिए बहुत-बहुत काम किया है जैसे और जुलागे से हैं और क्या ना पाने की प्रॉब्लम थी आप कोई प्रॉब्लम नहीं है लाइट पाने बिजली सब कुस है 377 धारा हटाई है और रामंदर बनवाया है इसलिए हमें खुशी है अब लेको डोलने को सबके साथ है लेकिन जो आत्मान के दिल की जो गवाई देती है वो सिरफ बीजेपी को फ झाल पऊकि जो ए दो है